नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस राज्यपाल ने किया उद्घाटन। Jharkhand विधानसभा का आज बाईसवां स्थापना दिवस समारोह मनाया जा रहा है। समारोह का उद्घाटन राज्यपाल रमेश बैस ने दीप जलाकर किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद रहे। इस अवसर पर उत्कृष्ट विधायक विनोद कुमार सिंह व देश की रक्षा और नक्सल अभियान में शहीद हुए जवानों के परिजनों को सम्मानित किया गया। आपको बता दें कि विनोद सिंह बगोदर विधानसभा से थर्ड टर्म के विधायक हैं। जिन शहीद जवानों के परिजनों को सम्मानित किया गया, उनमें शहीद जवान कुलदीप उरांव, आरक्षी ठाकुर हेम्ब्रम, आरक्षी शंकर नायक, शहीद संदीप सिंह समेत अन्य के परिजन शामिल हैं। साथ ही साथ Jharkhand की लॉन बॉल खिलाड़ी रूपा रानी तिर्की, लवली चौबे एवं फुटबॉल खिलाड़ी अष्टम उरांव व अनिता कुमारी को सम्मानित किया गया। इसके अलावा मैट्रिक व इंटर के टॉपर विद्यार्थियों को भी सम्मानित किया गया है। इसमें तान्या शाह, निशु कुमारी समेत कई टॉपर छात्र छात्राओं को सम्मानित किया गया। सम्मान में मिली राशि से पुस्तकें खरीदेंगे उत्कृष्ट विधायक। Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस पर Ranchi के धुरवा स्थित विधानसभा परिसर में समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें मंगलवार को इसकी विधिवत शुरुआत की गई। राज्यपाल रमेश बैस ने समारोह का उद्घाटन किया। ये समारोह तीन दिनों तक यानी 24 नवंबर तक चलेगा। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन की मौजूदगी में बगोदर से माले विधायक विनोद कुमार सिंह को उत्कृष्ट विधायक के सम्मान से सम्मानित किया गया। उन्होंने कहा है कि वे सम्मान में मिली राशि अपने विधानसभा क्षेत्र बगोदर के कॉलेज को पुस्तकें खरीदने के लिए देंगे। Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस समारोह के मौके पर माले से बगोदर विधायक के विधायक विनोद कुमार सिंह को उत्कृष्ट विधायक के रूप में सम्मानित किया गया। Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस पर भव्य कार्यक्रम का आयोजन। Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस समारोह मनाया जा रहा है। स्थापना दिवस समारोह को लेकर विधानसभा को दुल्हन की तरह सजाया गया है। समारोह की शुरुआत सुबह ग्यारह बजे हुई। राज्यपाल रमेश बैस ने स्थापना दिवस कार्यक्रम का उद्घाटन किया। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद रहे। विधानसभा स्थापना समारोह तीन दिनों तक चलेगा। बता दें, Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस के मौके पर उत्कृष्ट विधायक विनोद कुमार सिंह को सम्मानित किया गया। ये बगोदर विधानसभा से थर्ड टर्म विधायक हैं। इसी क्रम में उत्कृष्ट कार्य के लिए कर्मियों को भी सम्मानित किया जाएगा। कार्यक्रम में स्पीकर रविंद्रनाथ महतो द्वारा रचित पुस्तक संसदीय दायित्व के तीन वर्ष का लोकार्पण भी किया गया। Jharkhand में 15 दिसंबर से धान खरीद, दो लाख चौहत्तर हजार किसानों ने कराया रजिस्ट्रेशन। खरीफ मौसम 2022-23 में किसानों से धान खरीद को लेकर राज्य सरकार की ओर से तैयारी शुरू कर दी गई है। 15 दिसंबर से किसानों से धान का क्रय किया जाएगा।
सरकार ने इस बार भी किसानों से आठ लाख टन धान खरीद का लक्ष्य निर्धारित किया है। धान बिक्री को लेकर दो लाख चौहत्तर हजार किसानों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। वहीं आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में किसानों ने धान बिक्री को लेकर रजिस्ट्रेशन कराया। इसके अलावा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चल रही है। किसान बाजार ऐप व उपार्जन पोर्टल पर अपनी जमीन संबंधित समेत अन्य जानकारी देकर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। पिछली खरीफ मौसम में सरकार ने एक लाख उनचालीस हजार किसानों से सात पॉइंट पाँच दो लाख टन धान की खरीद की थी। Jharkhand में उन्नीस दिसंबर को निकाय चुनाव। राज्य में नगर निकाय चुनाव कराने को लेकर राज्य सरकार द्वारा भेजे गए प्रस्ताव को राज्यपाल ने मंजूरी दे दी है। सरकार ने उन्नीस दिसंबर को मतदान कराने का प्रस्ताव भेजा था। संभावना जताई जा रही है कि राज्य सरकार मंगलवार को नगर निकाय चुनाव की अधिसूचना जारी कर सकती है। नगर विकास विभाग द्वारा अधिसूचना जारी करने के बाद राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव की घोषणा करेगा। इस बीच खबर यह है कि Ranchi में मेयर पद के आरक्षण के विवाद को लेकर सरकार चुनाव की तिथि बदल भी सकती है। गौरतलब है कि दिसंबर के तीसरे सप्ताह में राज्य के सभी 48 नगर निकायों में मेयर, अध्यक्ष और वार्ड पार्षद के लिए मतदान होगा। Jharkhand में पांव पसार रहा डेंगू। जमशेदपुर में डेंगू मरीजों की संख्या प्रतिदिन बढ़ रही है। इसका प्रकोप एमजीएम मेडिकल कॉलेज में पहुँच गया है। कॉलेज के छात्रावास के दो दर्जन विद्यार्थी इसकी चपेट में आ चुके हैं। अभी चार विद्यार्थी डेंगू के संदिग्ध मरीज भी हैं, जो एमजीएम हॉस्टल में ही रहकर इलाज करा रहे हैं। डॉक्टरों के अनुसार हॉस्टल से प्रतिदिन चार से पाँच विद्यार्थी डेंगू लक्षण लेकर आकर इलाज कराने पहुँच रहे हैं। इससे हॉस्टल में दहशत का माहौल है। अस्पताल में चारों ओर गंदगी व नाली जाम के कारण उसमें मच्छर पैदा हो रहे हैं, जिससे मच्छर जनित बीमारी फैल रही है। जमशेदपुर के अनंत राणा बने आयरन मैन। जमशेदपुर में सोनारी के रहने वाले अनंत राणा ने इतिहास रचते हुए दुनिया की मुश्किल ट्राइथलॉन कंपटीशन, साइकिलिंग, स्विमिंग व रनिंग आयरन मैन का टैग हासिल कर लिया है। टाटा स्टील में कार्यरत उनतीस वर्षीय अनंत राणा ने गोवा में आयोजित आयरन मैन इंडिया सत्तर पॉइंट तीन कंपटीशन में तीसरा स्थान हासिल किया। अनंत राणा ने एक पॉइंट नौ किलोमीटर स्विमिंग छत्तीस मिनट में, वहीं नब्बे किलोमीटर साइकिलिंग दो घंटा बावन मिनट में और इक्कीस किलोमीटर रनिंग एक घंटा सैंतालीस मिनट में पूरा करते हुए यह खिताब जीता है। जीत के बाद अनंत राणा ने बताया है कि वह अगले वर्ष स्विट्जरलैंड में होने वाले आयरन मैन कंपटीशन की तैयारी करेंगे। पलामू में 24 नवंबर को भाजपा का आक्रोश रैली। पलामू जिला में भारतीय जनता पार्टी 24 नवंबर को जन आक्रोश रैली निकालेगी। इसे सफल बनाने को लेकर पलामू के सांसद विष्णु दयाल राम के आवास पर बैठक की गई। बैठक में सांसद बीडी राम ने कहा है कि सरकार को जन आक्रोश रैली से पता चलेगा जनता का गुस्सा क्या होता है। उन्होंने कहा है कि Hemant सरकार हर मोर्चे पर विफल है।
उन्होंने संबोधित करते हुए कहा है कि सरकार गठन के बाद भ्रष्टाचार चरम पर है, जनता की कोई सुनने वाला नहीं है। यह सरकार एक के बाद एक गलत नीतिगत फैसला लेकर राज्य को रसातल में ले जाने का काम किया है। सरकार को जन आक्रोश रैली से पता चलेगा जनता का गुस्सा क्या होता है। हेमंत सोरेन ने हजारीबाग सड़क हादसे में मृत श्रद्धालुओं के आश्रितों को सौंपे तीन तीन लाख रुपए का चेक। Jharkhand के गिरिडीह जिले से सिख श्रद्धालुओं को लेकर आ रही बस हजारीबाग के टाटीझरिया स्थित सिवाने नदी पुल पर 17 सितंबर 2022 को दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस बस हादसे में मृत सिख समुदाय के सात श्रद्धालुओं के आश्रितों को मुख्यमंत्री राहत कोष से तीन तीन लाख रुपए की सहायता राशि का चेक सौंपा। बता दें कि यह हादसा उस वक्त हुआ था जब गिरिडीह जिले से श्रद्धालुओं को लेकर आ रही बस हजारीबाग जिले के टाटीझरिया स्थित सिवाने नदी पुल पर दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। लातेहार में पुलिस मुठभेड़ में मारे गए तीनों जेजेएमपी उग्रवादियों की हुई पहचान। लातेहार सदर थाना क्षेत्र के बेंदी के बुढ़ा सखुआ लकरदेगवा डैम के महुआ पेड़ के पास सोमवार को हुई पुलिस व प्रतिबंधित उग्रवादियों संगठन जेजेएमपी के बीच मुठभेड़ के दौरान मारे गए तीनों उग्रवादियों की शिनाख्त हो गई है, जिसमें उग्रवादियों की पहचान शिवनाथ लोहरा पिता भादु लोहरा, बंदुआ पलहिया थाना हेरहंज, मनोज राम उर्फ तिवारी जी जगूर थाना मनिका और मनिका निवासी सनी राम के रूप में हुई है। तीन उग्रवादी के ढेर होने के बाद फोरेंसिक टीम के जांच पड़ताल करने के बाद पुलिस ने 18 घंटे बाद उग्रवादियों का शव को पोस्टमार्टम के लिए लातेहार सदर अस्पताल भेज दिया। इस दौरान एसडीपीओ संतोष मिश्रा समेत अन्य पुलिस अधिकारी रात से ही मुठभेड़ स्थल पर मुस्तैद दिखे। राजगंज को प्रखंड बनाने के साथ हर्ल में पचहत्तर प्रतिशत नौकरी का आवाज। राजगंज को प्रखंड बनाने के लिए कई दशक से आंदोलन कर रहे लोगों के लिए खुशखबरी है। जिला परिषद बोर्ड ने राजगंज को प्रखंड बनाने का प्रस्ताव सर्वसम्मति से पारित कर दिया है। यह प्रस्ताव जिला परिषद अब Jharkhand सरकार को भेजेगी। इससे राजगंज को प्रखंड बनाने का रास्ता खुल गया है। राजगंज क्षेत्र की जिला परिषद सदस्य वानी देवी ने सोमवार को जिला परिषद बोर्ड की बैठक में राजगंज को प्रखंड बनाने का मुद्दा उठाया। उन्होंने बताया है कि क्यों राजगंज को प्रखंड बनाना जरूरी है। यह भी बताया है कि कैसे उसके नेतृत्व में इसके लिए आंदोलन चल रही है। आयोग की चिट्ठी पर टकराव के बीच साथ दिखे cm Hemant और राज्यपाल। केंद्रीय निर्वाचन आयोग की चिट्ठी पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और राज्यपाल रमेश बैस के बीच का टकराव जगजाहिर है। राज्य स्थापना दिवस समारोह में राज्यपाल की गैर मौजूदगी ने तो काफ़ी सुर्खियां बटोरी थी।
अब Jharkhand विधानसभा के बाईसवें स्थापना दिवस समारोह में मुख्यमंत्री और राज्यपाल एक साथ दिखे हैं। हालांकि बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू में भी दोनों एक मंच पर दिखे थे, लेकिन उस मुलाकात में एक दूसरे से नजरें चुराने जैसा एहसास था। अब Jharkhand विधानसभा परिसर में आयोजित स्थापना दिवस समारोह के पहले दिन जब राज्यपाल और मुख्यमंत्री मिले तो गर्मजोशी दिखी। मुख्यमंत्री ने बुक्के देकर राज्यपाल का स्वागत किया।
धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.